Hello and welcome to my channel Brown Mom's Cooking. आज हम बनाने जा रहे हैं घर का बना हुआ गरम masala.
गरम masala हमें घर पर ही बनाकर यूज़ करना चाहिए, क्योंकि जो हम मार्केट से गरम masala लाते हैं वो बिल्कुल पाउडर फॉर्म में होता है और जो हम अपने घर में बनाएंगे वो थोड़ा दरदरा होगा और आप अपने हिसाब के साथ जो अपने स्पाइसेस हैं वो ऐड कर सकते हैं। और जो घर के मसाले से खुशबू आती है वो मार्केट वाले गरम मसाले से नहीं आ सकती। इसीलिए आज मैं आपके साथ मेरे गरम मसाले की रेसिपी शेयर कर रही हूँ।
और इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है साबुत मिक्स masala और दो बड़े चम्मच जीरा, एक चम्मच अजवाइन, दस बारह लौंग और स्टार एनिस, इसको चक्री भी बोलते हैं। काली मिर्च ले ली है मैंने, दो चम्मच शुगर ली है, सौंफ ली है, एक टुकड़ा दालचीनी का और चार पांच बड़ी इलायची और तेज पत्ता लिया है जिसको मैंने थोड़ा सा तोड़कर धनिए के अंदर ऐड कर दिया है। ये सभी इंग्रेडिएंट्स मार्केट में अवेलेबल होते हैं।
सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया है जिसके अंदर मैं हमारे सभी इंग्रेडिएंट्स ऐड कर दूंगी।
इन इंग्रेडिएंट्स को खड़े मसाले या साबुत मसाले भी बोलते हैं, तो आप इसे ईज़िली परचेस कर सकते हैं।
और अब मैं इन सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर दूंगी और गैस का फ्लेम लो रखना है और हमारे सूखे मसाले को थोड़ा सा भून लेना है। इसे हमने ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है या फिर ज़्यादा भूनना नहीं है, हमें इसका सिर्फ जो मॉइस्चर है वो निकालना है थोड़ा सा। और इसी तरह हमें इसे चलाते रहना है ताकि हमारे सभी इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से भुन जाएं। अब हमारे मसालों की बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। दो से तीन मिनट हो चुके हैं। हमारा जो गरम मसाले के स्पाइसेस हैं वो अच्छी तरह से भुन चुके हैं। इस स्टेज पे आप गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए और इसे मैं अब एक प्लेट के अंदर डालकर इसे ठंडा होने के लिए रख दूंगी। फिर हम इसे मिक्सी में ग्राइंड करेंगे। इसे हमने अच्छी तरह से ठंडा कर लेना है।
हमें इसे लाइट ब्राउन ही रखना है ताकि हमारे गरम मसाले का कलर बरकरार रहे।
मैंने यहाँ पर एक ग्लास का जार ले लिया है जिसको मैंने गर्म पानी के अंदर बॉईल कर लिया है ताकि हमारा जो गरम masala है मैं इसके अंदर ऐड कर सकूं। अब मैं हमारे गरम मसाले को मिक्सी के अंदर डालकर ग्राइंड कर लूँगी।
हमारे जो गरम मसाले के इंग्रेडिएंट्स थे वो बिल्कुल ठंडे हो चुके थे। अब मैं मिक्सी को चला लूँगी। आप देख रहे हैं हमारा masala कैसे थोड़ा सा दरदरा ही है और हमें मसाले को थोड़ा सा दरदरा ही रखना है ताकि हमारे गरम मसाले से अच्छा फ्लेवर और खुशबू आए।
इसी तरीके से मैं सारा masala ग्राइंड कर लूँगी।
गरम masala बनाने का तरीका यही है, आप अपने अकॉर्डिंग से मसाले को जो हमारे इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। हमारे गरम मसाले से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। इस मसाले को आप किसी भी सब्ज़ी के अंदर थोड़ा सा भी ऐड कर देंगे ना, इससे आपकी सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बन जाएगी। मैंने मेरा सारा masala ग्राइंड कर कर एक कटोरी के अंदर ऐड कर दिया है
और अब मैं इसे एक एयर टाइट कंटेनर के अंदर ऐड कर दूंगी और फिर इसे स्टोर कर दूंगी। आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर के अंदर ऐड कर कर स्टोर कर सकते हैं
ताकि इसकी खुशबू और जो हमारा फ्लेवर है गरम मसाले का वो महीनों तक बरकरार रहे।
आप इस मसाले को वेज या नॉन वेज सब्ज़ी के अंदर ऐड कर कर बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी बना सकते हैं। क्योंकि ये होममेड masala है
तो हमें पता है हमने कौन-कौन सी चीज़ कितनी कितनी ऐड की है। आप प्लीज़ इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। Please like, share, comment and subscribe to my channel for more videos. Thank you.